हेलो दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्रदेश में एम्बुलेंस को रास्ता न दिया तो नपेंगे, नियम न मानने वाले चालकों पर कसेगा शिकंजा। जी हाँ, सड़क मार्ग पर मरीजों को अस्पताल ले जा रही एम्बुलेंस को रास्ता न देने वाले वाहन पर भी परिवहन विभाग की नजर रहेगी। वे सड़क मार्ग पर रास्ता न होने के बावजूद एम्बुलेंस को रास्ता न देने वाले पर परिवहन विभाग शिकंजा कसेगा। बता दें कि विभाग द्वारा की एक स्टडी के अनुसार देखा गया है कि पर्यटन सीजन व अन्य शहर व जिलों में अन्य बड़े कार्यक्रमों के दौरान राजधानी शिमला सहित प्रदेश भर में मरीजों को अस्पताल ले जा रही एम्बुलेंस को सड़क पर रास्ता नहीं मिल पाता है। वहीं कुछ वाहन चालकों जगह होने के बावजूद एम्बुलेंस को रास्ता नहीं देते हैं। ऐसे में एम्बुलेंस को अस्पताल पहुंचने में भी देरी होती है, जिससे मरीज की जान को खतरा भी बना हुआ होता है। ऐसे में विभाग ने प्राथमिक चरण में प्रदेश के वाहन चालकों, टैक्सी चालकों, बस व ट्रक चालकों से अपील की है कि वह मानवीयता को देखते हुए सड़क मार्ग मरीज को ले जा रही या फिर मरीज को ले लेने जा रही एम्बुलेंस को प्राथमिकता के आधार पर रास्ता दें ताकि मरीज समय से अस्पताल पहुंच सके। यदि विभाग को यह, यह पाया जाता है कि सड़क पर एम्बुलेंस को जानबूझकर रास्ता नहीं दिया गया है तो विभाग ऐसे वाहन चालकों पर कानूनी कार्रवाई भी कर सकता है। एचआरटीसी कर्मियों को समय पर पगार, सरकार ने जारी किए चौंसठ करोड़, पेंशनरों को भी भुगतान। जी एचआरटीसी में कर्मचारियों को वेतन और पेंशनरों को पेंशन का भुगतान कर दिया है। लगातार दूसरे महीने एचआरटीसी में समय पर कर्मचारियों को वेतन और पेंशनरों को पेंशन मिली है। इससे पहले नवंबर महीने में भी अक्टूबर महीने की सैलरी और पेंशन दो नवंबर को जारी कर दी गई थी। वहीं अब नवंबर महीने की सैलरी और पेंशन एचआरटीसी कर्मचारियों के खाते में डाल दी गई है। वहीं एचआरटीसी के प्रबंध निदेशक रोहन चंद ठाकुर ने बताया कि उन्होंने सरकार व वित्त विभाग से एचआरटीसी कर्मचारियों को सैलरी और पेंशन समय पर मिलने का मामला उठाया था। वह इसी के तहत लगातार दूसरे महीने कर्मचारियों और पेंशनरों को पेंशन मिली है। वह सरकार की ओर से बयालीस करोड़ रुपए की राशि कर्मचारियों की सैलरी और बाईस करोड़ रुपए की राशि पेंशन के लिए प्रदान की गई है। प्रदेश में 200 करोड़ निवेश पर जीएसटी में छूट, सरकार ने औद्योगिक नीति 2019 में किया संशोधन। जी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में इंडस्ट्रियल पॉलिसी में संशोधन किए गए हैं। यह संशोधन राज्य में निवेश लाने के लिए है। वह मंत्रिमंडल ने हिमाचल प्रदेश औद्योगिक निवेश नीति 2019 में संशोधन करने व इससे संबंधित नियमों में संशोधन करने की स्वीकृति दी है। इसका लक्ष्य उधार प्रोत्साहन को बढ़ाना है। वह कैबिनेट ने कुछ शर्तों के साथ 2000 करोड़ से ज़्यादा निवेश वाले उद्योग को गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स से छूट दी है। इसमें शर्त यह है कि छूट सिर्फ एंकर यूनिट को मिलेगी, वह भी वह भी बी और सी कैटेगरी क्षेत्र में। वह यानी या तो नए औद्योगिक क्षेत्र में उद्योग यूनिट लगे या फिर हिमाचल में पहले से स्थापित औद्योगिक क्षेत्र से बाहर बाहर यानी यह छूट बद्दी, बोरटीवाला या नालागढ़ जैसे औद्योगिक क्षेत्र में नहीं मिलेगी।
चार राज्यों को आज मिलेगी नई सरकार, सुबह सात बजे से होगी ईवीएम से मतगणना। जी हां, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम में नई सरकार बनने वाली है। वह इन पांच राज्यों की विधानसभा सीटों के लिए मतदान की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। रविवार को सिर्फ चार राज्यों में मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ व तेलंगाना की सीटों पर ही वोटों की गिनती होगी। मैं बता दें कि मिजोरम के उम्मीदवारों का फैसला अब चार दिसंबर को होगा। वह निर्वाचन आयोग ने मतगणना की तैयारियां पूरी कर ली है। वह वोटों की गिनती रविवार सुबह सात बजे शुरू हो गई है। वह सबसे पहले पोस्टल बैलेट गिने जाएंगे। इसके बाद सभी सभी पार्टियों के प्रतिनिधियों के सामने ईवीएम से मतगणना शुरू होगी। वह राजस्थान में रविवार को एक सौ निन्यानवे सीटों, तेलंगाना की एक सौ उन्नीस, मध्य प्रदेश की दो सौ तीस और छत्तीसगढ़ की नब्बे सीटों पर मतगणना हुई थी। प्रदेश में सात दिसंबर तक बारिश, बर्फबारी नहीं, केलांग कल्पा माइनस में। जी Himachal Pradesh की चोटियों से गत दिनों हुई बारिश बर्फबारी के बाद हिमाचल का पारा गिर गया है। इसके कारण प्रदेश में अब ठंड का प्रकोप पहले से ज़्यादा हो गया है। वह लाहौल स्पीति और किन्नौर जिला में मत तापमान माइनस में आ पहुंचा पहुंच चुका है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला से प्राप्त जानकारी के अनुसार लाहौल स्पीति के केलांग का न्यूनतम तापमान माइनस चार दशमलव दो डिग्री तक पहुंच गया है। वहीं किन्नौर जिला के कालपा में न्यूनतम तापमान माइनस दो दशमलव दो डिग्री सेल्सियस है। वह तापमान गिरने से इन जिलों में ठिठुरन बढ़ गई है। वह लोगों के घरों में लगे नलों से पानी जमना शुरू हो गया है। ऐसे में इन क्षेत्रों में लोगों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। चिंतपूर्णी में खालिस्तान के नारे लिखने वाले तीन गिरफ्तार, पंजाब जालंधर के रहने वाले दुकानों पर नारे लिखकर हिमाचल को दी थी खालिस्तान बनाने की धमकी। जय हिमाचल के ऊना जिले के चिंतपूर्णी तलवाड़ा बाईपास पर दुकानों के शटर और दीवार पर खालिस्तान से संबंधित नारे लिखने के मामले में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। इस मामले में चिंतपूर्णी पुलिस ने पंजाब जालंधर के गोरैया से तीन युवकों को गिरफ्तार किया है। बिना लाइसेंस, परमिट व डिग्री के दवाइयां बेचने वाले क्लिनिक संचालक को दो वर्ष की कैद। जे चिंतपूर्णी के एक क्लिनिक संचालक को बिना लाइसेंस, परमिट, डिग्री के दवाइयां बेचने के आरोप में दो साल की सजा सुनाई गई है। वे विशेष न्यायाधीश नितिन कुमार ने ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के अंतर्गत राकेश कुमार निवास देहरा जिला कांगड़ा को दोषी करार दिया है। उसे दो वर्ष कारावास की सजा व चालीस हजार रुपये जुर्माना तथा धारा अट्ठाईस के अंतर्गत तीन माह की सजा व बीस हजार रुपये जुर्माने की सजा सुनाई है। वह जानकारी देते हुए संदीप शर्मा उप जिला न्यायवादी ने बताया कि दोषी Rakesh Kumar new bus stand Chintpurni के पास भट्टी क्लिनिक के नाम से दुकान चलाता था। शिमला में छह कमरों का मकान जलकर स्वाहा, समय पर नहीं पहुंची फायर ब्रिगेड। जे राजधानी शिमला के ठियोग में आगजनी का मामला सामने आया है। यहाँ एक दो मंजिला मकान में आग लगने से छह कमरों का मकान पूरी तरह से जलकर राख हो गया है। वह मौके पर फायर ब्रिगेड की टीम नहीं पहुंच पाई, जिस कारण मकान पूरी तरह से जलकर स्वाहा हो गया है। वह जानकारी के अनुसार बता दें कि ठियोग में चियोग के करियाली गांव में शनिवार देर रात अचानक एक दो मंजिला मकान में आग भड़क गई। मैं स्थानीय लोगों ने आग बुझाने का बहुत प्रयास किया, लेकिन आग पर काबू ना पाया।
बता दें कि गनीमत यह रही कि हादसे में कोई जान, जानी नुकसान नहीं हुआ है। वह रास्ता तंग होने के चलते फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर नहीं पहुंच पाई, वह जिसके चलते स्थानीय लोगों ने पाइप के जरिए आग पर काबू पाया, लेकिन तब तक मकान और सामान राख हो चुका था। बद्दी पुलिस ने 6 किलो गांजे के साथ पकड़ा ड्रग तस्कर, बिहार का है आरोपी। जब बद्दी पुलिस ने शनिवार को एक गुप्त सूचना के आधार पर ड्रग तस्कर अनिल कुमार से 6 किलो गांजा पकड़ने में कामयाबी हासिल किया है। वह पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वह पुलिस को सूचना मिली थी कि अमरावती में गांजा तस्करी का सरगना रहता है, जो पूरे शहर में गांजा सप्लाई कर रहा है। वह बद्दी पुलिस ने त्वरित कार्यवाही करते हुए उसे बद्दी के अमरावती से गिरफ्तार किया। उसके बाद मौके पर 6 किलो गांजा बरामद हुआ है। चलिए मैं चलते हैं शाम की आखिरी खबर। हिमाचल के मंत्री अनिरुद्ध सिंह का बीजेपी पर हमला, का कांग्रेस के काम को देख रही जनता। जो Himachal Pradesh की सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार का कार्यकाल 11 दिसंबर को एक साल पूरा होने जा रहा है। वह ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री अनिरुद्ध सिंह ने एक साल के कार्यकाल को बेहतरीन करार दिया है। वह उन्होंने कहा कि तमाम चुनौतियों के बावजूद सुक्खू सरकार ने बेहतरीन काम किया है। वह मंत्री अनिरुद्ध सिंह का कांग्रेस की सरकार बनने के बाद Himachal Pradesh में आर्थिक तंगी का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि जुलाई अगस्त के महीने में आई आपदा ने व्यवस्था को पूरी तरह बेपटरी कर दिया। इसके बावजूद सरकार ने बेहतरीन काम किया है। दोस्तों, आज शाम की खबरों का सिलसिला यहीं समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।